दोस्तों आज मैं अपने के लिए होंडा शायन बाइक के लिए तो उसके लिए कौन का मरी का फिर या फिर संडर कि यूज करते हैं यह मैं यह यहां से इसका सीर तोड़ते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर से जो पार्ट निकलता है वो किस कम्बनी का निकलता है उन्डाशाइन BS3 हो या फिर BS4 हो दूरों का पार्ट नंबर KTE होता है यहाँ पे जैसे ही हम डिबबा को खोलते हैं तो सबसे पहले हमें सामने एक पैकिन मिलता है, हैड गैस्केट और सरेंडर गैस्केट मिलता है यह रिंग हो गया इसमें पीन पीन है, लॉक है और सरेंडर गैस्केट है अब में चीज हो गया गाई जिसका यह सरेंडर किट यह सरेंडर मैंने बाहर निकाल दिया दिखिए आप लोग के सामने हैं सरेंडर किट पिश्टन, रिंग और ये सबी इसका पार्ट पूर जाओ उंड़ा कमनी की पैकिन बहुत ही जवड़दस्त होता है ये दिखिए दोस्तों ये रही सरेंडर ब्लॉक अभी ये स्टेंडर साइज है जो कमपनी बाइक में लगा कर देते हैं जीरो साइज का ये वही साइज का सरेंडर है यहां पे KTE मोडल नमर लिखा हुआ है और KWF यहां पे लिखा हुआ है सरेंडर में ऐसा कोई बन नहीं दिया गया है कि हम लोग पता कर सके ये किस कमपनी के द्वारा इकिन किया जाता है अब ये दो मैन चीज़ होगा इसका पिश्टन और रिंग रिंग देखते हैं कौन स्कम्पनी का है और पिश्टन रहे दीख क्या रहे यहां पर पिश्टन जो से निकला हुआ यह सैम कंपनी का सैम पिश्टन रिंग यह जो कंपनी का आता है यह वही कंपनी का यह पिश्टन है यहां पर सैम लिखाए इसके साथ ही यह रिंग जो आप देख रहे हैं यह रिंग टीपी का है टीपी गोईज गोईज का यह रिंग है अब कर देखें गाइस जीटीपी गोईज का पिश्टन गोईज का रिंग है और सेंप का पिश्टन है और सब्सक्राइब का पता नहीं तो इससे मैं साब पता चलता है कि होंडा कंपनी का फोईबी चीज नहीं है अब कंपनी हो वह सभी बाहरी प्रोड़क्ट ही अपने पैकेजिंग में पेक करते हैं तो देखिए हैं चलिए इसको हम फिटिंग करते हैं उस बाइट कि जलकर नहीं हाँ कि जलकर बाहरा नहीं हाँ कि अचिता कि कसा बाहर, कि जलकर दो पिले हैं व क्चिते हों कि तासे धर्श को प्र है जीख एखियो कि का नहीं मोर्ष नहीं हो से का हाँ आऊ नहीं हाँ करके पोई Żeby ओड, जीए झाल झाल